दोस्तों, ये है अटल सुरंग। आप सभी ने नाम तो सुना ही होगा। अटल सुरंग जो है ये दस हज़ार फीट से अधिक ऊंचाई पर है और ये जो टनल है ये मनाली को लेह से जोड़ती है और मनाली से लेह के बीच की छियालीस किलोमीटर्स की ये दूरी को कम करती है। इस टनल की लंबाई है 9.2 किलोमीटर्स, जो कि अपने आप में काफ़ी लंबी सुरंग है। अटल टनल के बाद आती है ये चेनानी नैसरी की सुरंग, जो कि 9.2 किलोमीटर्स की है और ये जो सुरंग है ये एशिया की सबसे लंबी सुरंगों में से एक है। ये सुरंग जो है उधमपुर ज़िले के चिनैनी को रामबन ज़िले के नशरी से जोड़ती है और ये सुरंग जो है जम्मू से श्रीनगर राजमार्ग का हिस्सा है और शिवालिक पहाड़ियों के बीच बनी हुई है। इसकी वजह से श्रीनगर और जम्मू का रास्ता दो घंटे में पूरा हो जाता है। दोस्तों, थोड़ा सा कन्फ्यूजन ये है कि अटल टनल लंबी है या चेनानी नैसरी की ये सुरंग। तो मैं आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूँगा कि अटल टनल जो है वो दस हज़ार फीट से अधिक ऊंचाई की सबसे लंबी सुरंग है और जो चेनानी नैसरी की सुरंग है ये
ये नेशनल हाईवे 44 पर बनी दस हज़ार फीट से कम ऊंचाई वाली सबसे लंबी सुरंग है।
इसके अलावा कश्मीर घाटी में हिमालयन पीक्स के नीचे यहाँ पर चल रहा है जोजिला टनल का काम, जो कि कश्मीर और लेह के बीच कनेक्टिविटी लाएगी। और दोस्तों, ये सबसे लंबी सुरंग होने वाली है जो कि 14.5 किलोमीटर्स की होने वाली है और कुछ सालों में ही ये तैयार हो जाएगी यहाँ पे। दोस्तों, अगर बात की जाए Train Tunnel की तो ऋषिकेश कर्णप्रयाग रेल परियोजना जो 125 किलोमीटर की होगी उसमें कुल 16 सुरंगें हैं और 16 पुल बनने हैं, जिनमें से सबसे लंबी ट्रेन सौंत से जनासू के बीच बनने जा रही है और यह देश की सबसे लंबी ट्रेन सुरंग होने वाली है।
दोस्तों, देवप्रयाग के पास ये बन रही है ट्रेन की सबसे लंबी टनल यहाँ पे, जो कि देवप्रयाग स्टेशन से जनासू स्टेशन, और इस टनल की लंबाई जो है यहाँ पे साढ़े चौदह किलोमीटर की रहने वाली है। तो ये इंडिया की सबसे लंबी रेल टनल भी होने वाली है और काफ़ी हाई लेवल पर चल रहा है यहाँ पे काम। ठीक गंगा नदी के किनारे ये टनल यहाँ पे बन रही है। ऊपर पहाड़, नीचे टनल, ट्रेन आएगी यहाँ से सीधे और जाएगी उस टनल पे और निकलेगी जनासू स्टेशन। ये चल रहा है गढ़वाल में ट्रेन प्रोजेक्ट का काम यहाँ पे।